यूपीएससी या कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम की जब हम तैयारी कर रहे होते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम भी कई बार कह देते हैं इसको हम, Geography या इन्वायरमेंट जो सब्जेक्ट आता है बहुत दुविधा है। और सच्चाई यह है कि इस सब्जेक्ट के साथ इसके टॉपिक आप कोई भी उठा के देखोगे ना तो ऐसा लगेगा यार तो पहचान का है मेरे, rivers of India, mountains of India, global wind system, पवनों के प्रकार हिंदी में कह देते हैं कई बार, ओशन करेंट्स, समुद्र के बारे में पढ़ना, पहचान के जो भी चीज़ें देखोगे ना दिमाग में बनेगा, समुद्र बन गया दिमाग में, आपके भी बन गया। बट जब पढ़ना शुरू करते हैं रैंडम उठा लेते हैं और फिर थोड़ा थोड़ा पढ़ पढ़ के देखते हैं तो समझ में आना पहले तो बंद होता है और फिर धीरे धीरे लगता है कि जो पहले पढ़ा था वो भी भूल गया मैं। सच बताता हूँ, Geography यदि आप खुद करना चाह रहे हो, खुद से पढ़ना शुरू कर रहे हो, पहला काम है, एक यूनिट होती है, एक टॉपिक होता है Geography में, फिजिकल Geography, भौतिक भूगोल, वहाँ से शुरू करो। क्यों ऐसा क्यों? वो सच है, Geography का जो सच है वही है। क्यों? क्योंकि एक्चुअल में Geography क्या है वो वहाँ से आपको समझ आएगी। Geography को जीना है ना, उसको पढ़ो, उससे कॉन्सेप्ट बनाओ, फिर जाओ वर्ल्ड मैप पढ़ने। वर्ल्ड मैप यहाँ चैनल्स पे मिल जाएगा मेरी आपको, देखो उस कॉन्सेप्ट को वहाँ लगाओ। फिर आओ इंडियन Geography पे, फिर जियो इंडिया को देखो, इंडिया के माउंटेन्स, प्लेट्यू, सारी चीज़ें, क्लाइमेट, एग्रीकल्चर, इकोनॉमी तक पहुँचोगे। फिर जाके आगे जाके वो ह्यूमन इकोनॉमिक Geography हो गई, एक सीक्वेंस है, उसको फॉलो करो और देखोगे कि आप Geography में अनबीटेबल हो चुके हो, कोई नहीं रोक पा रहा है आपको। फॉलो करिए मुझे, मैं हूं Sudarshan Gurjar.